आप सब लोगों को मेरा नमस्कार। आज का दिन भारत के इतिहास में एक तरह से भारतीय जनतंत्र के लिए काला दिन साबित हुआ। आज संसद के अंदर दिल्ली के लोगों को गुलाम बनाने वाला बिल पास कर दिया गया। ये बिल दिल्ली के लोगों को बेबस बना देता है, असहाय बनाता है, लाचार बनाता है, गुलाम बनाता है। जब हम आज़ाद नहीं हुए थे उन्नीस सौ पैंतीस में अंग्रेज़ों ने एक कानून बनाया था। उस कानून का नाम था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। उस कानून में अंग्रेज़ों ने ये लिखा था कि भारत में चुनाव तो होंगे, लेकिन जो सरकार चुनी जाएगी उसको कोई काम करने की पावर नहीं होगी, काम करने की शक्तियां नहीं होंगी। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो हमने संविधान बनाया और संविधान में हमने लिखा कि चुनाव होंगे, लोग अपनी सरकार चुनेंगे और जो सरकार चुनेंगे उस सरकार को लोगों के लिए काम करने की सारी शक्तियां होंगी। आज आज़ादी के पचहत्तर साल के बाद प्रधानमंत्री मोदी जी ने दिल्ली के लोगों की आज़ादी छीन ली। उन्होंने उन्नीस सौ पैंतीस वाला अंग्रेजों का कानून बनाया है कि दिल्ली के लोग चुनाव तो होंगे दिल्ली में, दिल्ली के लोग अपनी सरकार तो चुनेंगे, लेकिन उस सरकार को काम करने की कोई भी शक्ति नहीं होगी। ये कानून आज हमारे देश की संसद ने पास किया है। दिल्ली के लोगों की वोट की अब कोई कीमत नहीं बची है। अब सरकार बनाई उस सरकार की कोई शक्ति नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश दिया था, ग्यारह मई को सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने कहा भारत एक जनतंत्र है, इस जनतंत्र में हम अपनी सरकार चुनते हैं, जनता अपनी सरकार चुनती है और उस सरकार को जनता के लिए काम करने की पूरी ताकत होनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। प्रधानमंत्री जी ने एक ही हफ्ते के, सुप्रीम कोर्ट का जैसे आदेश आया एक हफ्ते के बाद उस उसको सुप्रीम कोर्ट के आदेश को पलट दिया और उसके खिलाफ एक अध्यादेश लेके आए और आज हमारे देश की संसद ने उस अध्यादेश को इस देश का कानून बना दिया कि अब दिल्ली के लोगों की चुनी हुई सरकार को काम करने की कोई ताकत नहीं होगी। अब इस कानून में लिखा है कि दिल्ली के लोग जो मर्जी सरकार बनाएं, लेकिन उस सरकार को चलाएंगे एल जी साहब और मोदी जी, सीधे सीधे वही लोग चलाएंगे इस सरकार को। तो इससे साफ जाहिर है कि प्रधानमंत्री मोदी जी कह रहे हैं कि मैं सुप्रीम कोर्ट को भी नहीं मानता। जिस देश के प्रधानमंत्री उस देश की सर्वोच्च अदालत को नहीं मानते, उस देश का क्या भविष्य हो सकता है? सीधे सीधे वो कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट जो मर्जी आदेश पास करे, अगर मुझे सुप्रीम कोर्ट का आदेश पसंद नहीं आया तो मैं उसके खिलाफ कानून बना के सुप्रीम कोर्ट के आदेश को पलट दूंगा. इतना अहंकार हो गया इन लोगों को. इन लोगों ने देखा कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी को हराना बहुत मुश्किल है. पिछले चार चुनाव सीधे सीधे दो हज़ार तेरह में, दो हज़ार पंद्रह में, दो हज़ार बीस में और उसके बाद एम सी डी का चुनाव, सीधे सीधे चार चुनाव BJP आम आदमी पार्टी से दिल्ली में हार गई. दिल्ली के अंदर पच्चीस साल से ज्यादा हो गए अब BJP की सरकार नहीं बनी है. पच्चीस साल से इनको वनवास दिल्ली के लोगों ने दिया हुआ है. तो इनको लगा कि आम आदमी पार्टी को हराना मुश्किल है, तो इन्होंने चोर दरवाजे से, पीछे से चोर दरवाजे से इन्होंने दिल्ली की सत्ता को हथियाने की कोशिश की है. दिल्ली के लोगों ने एक बार आम आदमी पार्टी को सत्तर में से सड़सठ सीट दी और तीन सीट BJP को दी. दूसरी बार सत्तर में से बासठ सीट दी और आठ सीट BJP को दी. तो एक तरह से दिल्ली की जनता ने चिल्ला चिल्ला के BJP को कहा है कि दिल्ली के अंदर दखलंदाजी मत करना. प्रधानमंत्री जी को साफ साफ शब्दों में दिल्ली के लोगों ने कहा, सातों सीट उनको नेशनल चुनाव में सातों सीट दी और दिल्ली के चुनाव में तीन सीट दी. तो मोदी जी को साफ साफ दिल्ली की जनता ने कहा कि दिल्ली के काम में दखलंदाजी मत करना, आप देश संभालो. लेकिन मोदी जी कहते हैं मैं जनता की बात नहीं मानता. इतना अहंकार हो गया, ना जनता को सुन की बात मानते, ना सुप्रीम कोर्ट की बात मानते. और आपको पता है इस कानून में क्या लिखा है, जो कानून आज पास किया है, इस कानून में लिखा है कि दिल्ली के ऊपर से नीचे A category, B category, C category, D category, जितने दिल्ली सरकार के कर्मचारी हैं उन सारे कर्मचारियों को के बारे में सारी पॉलिसी केंद्र सरकार बनाएगी. उनकी ट्रांसफर पॉलिसी, कौन अधिकारी, कौन चपरासी क्या काम करेगा, ये देश के प्रधानमंत्री बैठ के दिल्ली के दिल्ली सरकार का कौन सा चपरासी क्या काम करेगा, कौन सा चपरासी फाइल उठाएगा, कौन सा चपरासी चाय पिलाएगा, कौन सा चपरासी खाना, ये काम रहेगा प्रधानमंत्री जी को. इसके लिए प्रधानमंत्री बनाया था देश का कि आप दिल्ली के चपरासियों की ट्रांसफर पॉलिसी बनाओगे बैठ के प्रधानमंत्री बनके. आप केंद्र चलाओ ना, आप दिल्ली के अंदर क्यों दखलंदाजी कर रहे हो?